लीजिए सुनिए आचार्य चतुरसेन शास्त्री के लिखे उपन्यास, Vayam Rakshamah का नब्बेवां भाग, सागर तरण, मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में। गृध्रराज संपाति द्वारा सीता का समाचार सुन गर्जना करते हुए संपूर्ण वानरों ने समुद्र तट पर डेरा डाल दिया। सम्मुख आकाश के समान अपार सागर था। समुद्र को देख वे सोचने लगे, कैसे इस अपार सागर को पार किया जाएगा। ये तो अत्यंत दुष्कर कार्य है। इस दुस्तर कार्य के संबंध में बातें करते करते सभी वानर विषादग्रस्त हो गए। जब अंगद ने ये देखा तो कहा, वीरो चिंता न करो, विषाद को त्याग दो। विषाद में अनेक दोष हैं, अतः वो विचारशीलों के लिए त्याज्य है। विषाद से पुरुषार्थ का नाश होता है। पराक्रम के अवसर पर विषादग्रस्त होने पर पराक्रमी पुरुष के तेज का नाश हो जाता है, जिससे वो पुरुष ठीक समय पर पुरुषार्थ से विहीन हो जाता है। अब कहो, तुम में से कौन शूर इस सौ योजन विस्तार के समुद्र को लांघ कर समस्त यूथपतियों को महान संकट से मुक्त कर सकता है? किसकी कृपा से हम सफल मनोरथ होकर घर लौटने और अपने स्त्री बच्चों से मिलने की आशा करें? हम में कौन वीर समुद्र लंघन में समर्थ है जो ये दुष्कर कार्य कर हमें अभय प्रदान करे? युवराज अंगद के वचन सुनकर भी सब यूथपति मौन हो बैठ गए। उनके मुँह से बोल न निकला। तब अंगद ने उत्तेजित होकर कहा, हे वीरो, आप अजेय योद्धा हैं, महापराक्रमी हैं। उत्तम कुल में आपका जन्म हुआ है, आपका पराक्रम विश्रुत है, फिर भी आप मौन हैं। ये हमारे प्राणों का तथा हमारे स्वामी की प्रतिष्ठा का प्रश्न है, इसलिए हमें इस उद्योग में प्राण भी देने पड़े तो हम उनकी आहुति देंगे। अब तुम कहो, किसमें कितनी शक्ति है? मैं तो समझता हूँ कि हम सभी समुद्र लंघन में समर्थ हैं। युवराज अंगद के वचन सुनकर यूथपति वानर अपना अपना बल निवेदन करने लगे। गज ने कहा, मैं दस योजन तैर सकता हूँ। गवाक्ष ने कहा, मैं बीस योजन जा सकता हूँ। शरभ ने कहा, मैं तीस योजन। ऋषि बोला, मैं चालीस योजन तैर सकता हूँ। महातेजस्वी गंधमादन ने पचास योजन जाने की बात कही। तब मयंक ने साठ योजन की अपनी शक्ति बताई। यूथपति द्विविद ने कहा, मैं सत्तर योजन तैर सकता हूँ। फिर सुषेण वानरपति ने अस्सी योजन की हामी भरी। सबके बाद ऋक्षराज जामवंत ने कहा, मैं वृद्ध हुआ, मेरा पुरुषार्थ क्षीण हो गया है, पर मैं नब्बे योजन तक जा सकता हूँ। इस पर महावीरवान अंगद ने कहा, मैं सौ योजन तक जा सकता हूँ, परंतु लौटने में संदिग्ध हूँ। तब जाम्बवंत ने कहा, युवराज, तुम्हारी शक्ति मैं जानता हूँ, तुम सौ क्या पांच सौ योजन तैर सकते हो, परंतु तुम्हारा भेजना हमें अभीष्ट नहीं है। तुम हम सबको आज्ञा देने वाले हमारे कटकपति हो। हम सब तुम्हारे आज्ञापालक सेवक हैं। स्वामी की रक्षा करना सेवक का कर्म है। तुम्हारे ऊपर सीता की खोज का दायित्व भार है। अतः तुम अपनी आज्ञा से इन्हीं में से किसी को भेजो। इस पर दुखित अंगद ने कहा, ऋक्षेंद्र, मैं नहीं जाऊंगा तो फिर ये कार्य संपन्न नहीं होगा। हम सभी को मरण व्रत धारण करना होगा। फिर आप ही हमें राह बताइए। आप हमारे ज्येष्ठ और वयोवृद्ध हैं। जाम्बवंत ने बड़े वेग की गर्जना की। उन्होंने एक ओर मौन बैठे हनुमान को संबोधित करके कहा, अरे मारुति, तुम कैसे एक ओर मौन बैठे हो? अरे तुम सकल शास्त्रों के वेत्ताओं में श्रेष्ठ, अद्वितीय वीर पवन कुमार, इस समय चुप क्यों हो? ये क्या तुम्हारे मौन का काल है? अरे मारुति, पृथ्वी पर तुम सा बली कौन है? तुम्हारी गमन शक्ति से तो गरुण भी स्पर्धा करते हैं। तुम्हारा तेज और अप्रतिम प्रताप, मेधा शक्ति और धैर्य अपरिसीम है। तुम्हारे रहते वानर समाज भला शोक सागर में कैसे डूबा रह सकता है? अरे वीर, तुम क्या अपने बल विक्रम को बिल्कुल ही भूल बैठे? तुम्हारे अपरिसीम पुरुषार्थ को क्या हमें बखानना पड़ेगा? तुम्हारे रहते क्या मुझ वृद्ध को दुस्साहस करना पड़ेगा? हे वायु कुमार, अपने बल को जागृत करो। तुम्हारा तेज और पुरुषार्थ अप्रतिम है। जब मैं युवा था, मैंने इक्कीस बार पृथ्वी की परिक्रमा की थी। बलि यज्ञ मैंने देखा था, समुद्र मंथन भी देखा। अब मैं वृद्ध हो गया हूं, वो बल, पराक्रम और साहस मुझ में नहीं रह गया है। इस समय इन सब वानर यूथपतियों में एक तुम ही इस महत्व के कार्य के लिए समर्थ हो। फिर क्यों विलंब कर रहे हो? उठो, हम सबका उपकार करो, अपना पराक्रम धन्य करो। हनुमान ने जाम्बवंत ऋक्षराज के ये वचन सुन बार बार हुंकृति की, वस्त्र उतार डाले, लंगोट कसा, सर्वांग में सिंदूर का लेप किया और वे बारंबार अपना वज्रदेह कुंभक द्वारा फुलाते हुए सागर अतिक्रमण को सन्नद्ध हो गए। हनुमान को इस प्रकार उद्यत देख सब वानर हर्षोन्मत्त हो नाचने और चिल्ला चिल्लाकर हनुमान मारुति का जय जयकार करने लगे। वे पराक्रमी हनुमान की बारंबार प्रशंसा करने और गर्जना करने लगे। अब सब वयोवृद्ध वानरों द्वारा पूजित हो अमित तेज हनुमान ने सब वानरों को प्रणाम किया और कहा, मैं बिना विश्राम किए ही इस सौ योजन के सागर को तैरकर पार करूंगा। ये वरुणालय मेरी जांघों और पिंडलियों के आघात से पीड़ित हो अपनी मर्यादा को त्याग देगा।
समुद्र के इस प्रकार मेरे थपेड़ों से शुद्ध होने पर उसमें निवास करने वाले बड़े बड़े ग्राह अंदर से उसके ऊपर निकल आएँगे। मैं अत्यंत वेगवान वैनते गरुण की गति की भी परवाह नहीं करता। मैं समुद्र का लंघन कर दूसरी ओर भूमि पर उतरे बिना ही फिर लौट आने में पूर्ण समर्थ हूँ। मुझे नभचर, जलचर किसी का भय नहीं। इस समय मैं उत्साहित हूँ। मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि मैं दस हज़ार योजन जा सकता हूँ। मैं चाहूँ तो समुद्र को सोख लूँ, खूंद कर पृथ्वी को चूर्ण कर दूँ। जब मैं जल में छलांग भरूँगा और आकाश में भी, उस समय नाना लता वृक्ष पुष्प मेरे साथ उड़ जाएँगे। मैं आकाश में छाया की भांति चलूँगा। अब पृथ्वी पर कोई सत्व मुझे रोक नहीं सकता। मैं निश्चय ही भगवती सीता की खोज लगाऊँगा। अब आप सब निश्चिंत रहें, हर्ष मनाएँ। मुझसे बना तो समूची लंका ही को विध्वंस करके लौटूँगा। आज मैं उस विश्रवा मुनि के पुत्र सप्तद्वीपपति रावण और उसके इंद्रजीत पुत्र को देखूँगा। यदि वो सत्य ही सीता भगवती का चोर है तो निश्चय जानो कि अब उसके जीवन की इति हो चुकी। इतना कहे हनुमान मारुति ने बारंबार वज्र गर्जना की। ये देख सभी वानर गर्जना करने लगे। उनकी सम्मिलित गर्जना से वातावरण ध्वनित हो उठा। अब जाम्बवंत ऋक्षेंद्र ने प्रसन्न मन कहा, वीरवर, हम सब तुम्हारी मंगल कामना करते हैं। तुम्हारे लौटने तक हम तुम्हारे लिए मंगल अनुष्ठान करेंगे। वीरवर, तुम गुरुजनों और वृद्धजनों के आशीर्वाद से इस समुद्र के पार जाओगे तथा कार्य सिद्ध करोगे, ऐसा हमारा विश्वास है। तुम्हारा ये दुस्सहकार पृथ्वी में जब तक निर्वंश है, अप्रतिम रहेगा। संसार का कोई प्राणी कभी भी तुम्हारे इस पराक्रम की क्षमता न कर सकेगा। अब तुम इस महेंद्र पर्वत के शिखर पर चढ़ जाओ और वहीं से छलांग मारो। ये सुनकर धीर गति से हनुमान पर्वत श्रृंग पर चढ़ गए। गंधर्व, यक्ष, रक्ष, वानर सभी हतचेत से खड़े हो मारुति के इस असह्य विक्रम को देखने लगे। सिंह के समान अमित विक्रम मारुति गिरिश्रृंग पर चढ़ कुंभक रेचक द्वारा शरीर को पवन पूरित करने लगे। पवन के भर जाने से उनका वज्रदेह अक्षत और विशाल हो गया। पर्वत गुहाओं में रहने वाले तपस्वी और किन्नर भयभीत तथा आश्चर्यान्वित हो अपनी स्त्रियों सहित इधर उधर दौड़ने लगे। वायुपुत्र हनुमान ने अपना शरीर हिला, वज्र गर्जना की, अपनी बलिष्ठ भुजाओं को पर्वत पर जमाया, फिर पीठ की ओर खींचकर अपनी गर्दन और भुजाओं को सिकोड़ लिया। तब उन्होंने नेत्र उठाकर विस्तीर्ण समुद्र पर दृष्टि डाली, प्राणों को हृदय में रोका और एक बारगी ही भयानक छलांग मारी। हनुमान के शरीर के साथ ही पर्वतश्रृंग पर स्थित लता गुल्म वृक्ष सभी फल फूल टहनियाँ समेत समुद्र में जा गिरे।
समुद्र गर्भ से ऊपर आकर उन्होंने एक बार पीछे फिरकर वानरों के यूथ को देखा, फिर डुबकी ली। इस प्रकार डुबकी लेते निकलते वे समुद्र में आगे बढ़ने लगे। कभी वे छलांग भरते, कभी समुद्र तल में घुस जाते, कभी किसी बहती हुई काष्ठ पट्टी का या तरुखंड का आश्रय लेते, कभी दोनों हाथ आकाश में उठाकर केवल लातों से जल को आंदोलित करते। उनकी आकाश में फैली हुई भुजाएँ ऐसी प्रतीत होती थीं जैसे पर्वत से पांच फन वाले दो सर्प निकल आए हों। उनकी गोल पीले रंग की बड़ी बड़ी आंखें सूर्य और चंद्रमा के समान प्रतीत होती थीं। जब मारुति जल पर लातों का आघात करते, तब उनकी बगल से निकलती हुई हवा बादल के समान गरजती थी। जहां जहां वे आगे बढ़ रहे थे वहां वहां समुद्र उठती हुई तरंगों तथा फैनों से भर गया। वो अपने वक्ष स्थल से समुद्र की दुर्गम तरंगों को तोड़ते फोड़ते वेग से आगे बढ़ रहे थे। उनके वेग और मेघों से उत्पन्न हुई हवा ने समुद्र को भी डवाडोल कर दिया, जिससे कछुए, मगरमच्छ आदि जलचर जीव व्याकुल होकर इधर उधर भागने लगे। वे एक एक छलांग में एक योजन पार कर रहे थे। उस जगह का समुद्र परनाले के समान छिछला था। जलगर्भ में छिपी हुई चट्टानों पर क्षण भर चरण रख विश्राम लेते, फिर आगे कूद जाते। चारों ओर अगम जल, चारों ओर उन्मत्त लहरें, चारों ओर विषम संकट, परंतु मारुति बढ़े चले जा रहे थे। जब वे वायु में छलांग भरते तो गरुण प्रतीत होते थे। उनके वेग के साथ काले पीले मेघ भी उड़ रहे थे। हनुमान कभी मेघों में छिप जाते, कभी प्रकट हो जाते। बीच सागर में मैनाक पर्वत की कुछ चोटियां जलतल को स्पर्श करती देख हनुमान ने क्षण भर वहां विश्राम किया और फिर ये कहकर कि राम काज किए बिना मोहि कहाँ विश्राम, वे आगे बढ़े। परंतु इसी क्षण बीच सागर में एक विकराल जीव मुंह फाड़ उन्हें ग्रसने को लपका। उसका पर्वत के समान विशाल बदन था, महासर्प के समान आकृति थी, उसकी कांटेदार महापुच्छ थी, उसका विकराल मुख भी एक गुहा के समान था। हनुमान जब तक संभले तब तक उस विकराल जंतु ने उन्हें समूचा ही निगल लिया। हनुमान निरूपाय उस महाजंतु के उदर में पहुंच तथा दर्प से उसका पेट फाड़कर बाहर निकल आए। फिर उन्होंने एक किलकारी भर आकाश में छलांग भरी और दस योजन सागर पार कर लिया। इस प्रकार धैर्य, सूझ, साहस और कौशल से सब विघ्न बाधाओं को पार कर हनुमान उस ओर समुद्र तट पर द्वीप के किनारे जा पहुंचे। वहां तट पर उगे हुए सुंदर वृक्षों तथा समुद्र में गिरने वाली नदियों के मुहानों से उसकी शोभा अपूर्व हो रही थी। उन्होंने एक सुरक्षित पर्वत श्रृंग पर चढ़ फल मूल खा विश्राम किया। अभी आप सुन रहे थे आचार्य चतुरसेन शास्त्री के लिखे उपन्यास वयं रक्षामः का नब्बेवां भाग सागर तरण, मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज में।